नमस्कार दोस्तों, तो टीचर रिक्रूटमेंट एग्जाम जो टीआरई है उसके जो सबसे बड़े महारथी हैं इस क्षेत्र के, आ, रजनीश सर, वो हमारे साथ हैं आज और आज ये भी मार्गदर्शन देंगे कि कैसे तैयारी करें, क्या करें और आखिरी 25 दिन की स्ट्रैटेजी इनसे बेहतर शायद ही कोई बता सकता है आज के डेट में। तो मैं माइक सर को ही दे रहा हूं और सर से हम सब जानेंगे कि आखिरी 25 दिन में क्या करना चाहिए हमें।
Thank you so much sir. और सर के चैनल पे पहली बार आ रहा हूँ, लेकिन अब हमेशा लगभग जब भी छुट्टी मुझे मिलेगी, जब भी समय मिलेगा, हम सर के साथ जुड़े रहेंगे। तो टीआरई वाले अभ्यर्थी टीआरई 1 2 3 में अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा सिलेक्शन आज किसी भी स्कूल में चले जाइए, टीआरई 1 में, 2 में, 3 में अगर 100 बच्चा सेलेक्ट हुआ है तो 80-90 बच्चा जो है वो हमारा है, कम से कम 80 बच्चा तो हमारा है। हर स्कूल में अगर 10 ज्वाइन किया है तो 8 बच्चा हमारा है। तो लगातार मेहनत करते रहिए, हमेशा ये सोचना है कि जब तक सफलता नहीं मिलेगा हम रुकेंगे नहीं, हम हमेशा मेहनत करते रहेंगे, क्योंकि हताश नहीं होना है। कब किसको सफलता मिले, अगर पेशेंस का अगर देखना है तो मुझसे सीखिए आप पेशेंस। तिरपन पचपन में पहला प्रीलिम हम दिए थे और तिरपन पचपन से मेंस दे रहे हैं, और हम कभी अब किस कारण से पढ़े नहीं, हम पढ़ाते रहे, इस वजह से हो सकता है लेट हो गया, लेकिन पेशेंस के साथ लगे रहे, सिलेक्शन हुआ। सिलेक्शन श्योर होता है गुरु। लगातार जुड़े रहिए और सेशन के ऊपर लाइक भी कर दीजिएगा, सेशन को लाइक कर दीजिएगा और जितना हो सके ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा। एक बड़ा इन्फॉर्मेशन लेकर आपके लिए मैं आया हूँ। चौदह तारीख से, चौदह फरवरी से सरस्वती पूजा का दिन है, बसंत पंचमी है। हम सभी जो भी हैं, हम लोग सब माँ सरस्वती की देन है, जो भी बोल रहे हैं सब उन्हीं के देन है। तो माँ सरस्वती की पूजा के साथ उनके आशीर्वाद से हम लोग चौदह तारीख से इस चैनल पर सर के मार्गदर्शन में, सर के निर्देशन में टीचरों की एक टीम होगी और उनके द्वारा आपको लगातार फ्री में, बिल्कुल कोई पैसे नहीं लिए जाएंगे, फ्री जो तेईस दिन का समय टीआरई 3 के लिए है वो तेईस दिन पूरी तरह से सर आपको सींचेंगे। अब मुझे नहीं लगता कि सर से क्वालिफाइड और सर से क्वालिटी वाले कोई टीम मतलब आपको मेंटर मिल पाएगा इन, इनसे बेहतर। और दिलीप सर एक बार आप भी थोड़ा सा प्लीज़ आप आ जाइए। दिलीप सर इनको भी टीआरई में आप देख चुके होंगे शिक्षक भर्ती में। तो मैं कहता हूँ कि आपको अब शुरू हो जाना है, चौदह को हम करेंगे और आप सभी को जो होगा हम अनाउंस करेंगे ही, लेकिन अब रुकना नहीं है। जो टीआरई 3 के लिए हैं उनको क्या होना चाहिए बेस्ट स्ट्रेटजी मैं बताऊंगा, तेईस दिन में क्या करें वो भी बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले तो बता देता हूं कि चौदह तारीख से लगातार लाइव क्लास, रिकॉर्ड क्लास नहीं, लाइव क्लासेज आपको मिलेंगी टीआरई के लिए। हर विषय पर अलग अलग history, geography, polity, economy, science, सबका एमसीक्यू मिलेगा। जरूरत पड़ेगी तो सर डिटेल क्लास भी लेंगे, सब्जेक्टिव क्लास, ऑब्जेक्टिव तो होगा ही, सब्जेक्टिव क्लास भी सर अरेंज कराएंगे। तो किसी तरह का कोई भी दिक्कत नहीं होगा। आप बिहार के किसी कोने में हैं, जिस स्थिति में हैं, आप आर्थिक रूप से संपन्न हैं, विपन्न हैं, कोई मतलब नहीं बनता है। आप कहीं भी हैं, सपने देखे हैं तो पूरा करने के लिए चैनल आपके साथ हमेशा बना रहेगा। समय समय पर जब भी टाइम मिलेगा मैं भी सर के साथ जुड़ा रहूँगा। सर का स्नेह हमेशा मिलता रहा है मुझे, और जब भी सर से बात किया हूँ एक पॉजिटिव एनर्जी आपसे मिलती है मुझे सर। तो आप एक बेहतर मार्गदर्शन के साथ, बेहतर टीम के साथ चौदह तारीख से आप रेगुलर चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन का जो ऑल नोटिफिकेशन है उसको बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाए। सबकी टाइमिंग और शेड्यूल सर जारी कर देंगे, किस कितने बजे से कितने बजे कौन सा विषय का लाइव सेशन चलेगा, पूरा डिटेल में आपको मिल जाएगा। Telegram चैनल भी सर का होगा।
हाँ, S D M Rahul Sinha T R E के नाम से।
Telegram चैनल किस नाम से है sir? S D M Rahul Sinha, S D M Rahul Sinha T R E, T R E के नाम से है, उसको आप ज्वाइन कर लीजिएगा, उस पर पूरा शेड्यूल चला जाएगा, हर दिन का लिंक भी जाएगा। लेकिन आप नोटिफिकेशन ऑन रखिएगा तो लिंक लेने की जरूरत पड़ेगा नहीं आपको। तो चैनल को सबसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और चौदह से लगातार बीस बाईस दिन आपको सर सींचेंगे और श्योर गारंटी देता हूँ, देखेंगे तो ऑथेंटिक चीज़ और जो परीक्षा में आने वाली चीज़ें हैं वही पढ़ाई जाएंगी। ज़्यादा इधर उधर पढ़ने से हमारा एनर्जी लॉस होगा। तेईस दिन का जो समय है ना, ये समय बहुत कीमती है, इसमें इधर उधर पढ़ने का वक्त नहीं है। वही पढ़ना जो परीक्षा में आएगा और यहाँ पर वही करवाया जाएगा आपके लिए जो परीक्षा में आएगा, इसलिए समय बर्बाद नहीं करना है। और टी आर ई थ्री के लिए आपको लगातार वीडियो फॉलो करना है। और एक अनाउंसमेंट, बहुत बड़ा अनाउंसमेंट लगा मुझे, मुझे आपका कि बिहार में जितने भी परीक्षा होंगे, या बिहार एसएससी हो, बिहार दारोगा परीक्षा हो, शिक्षक भर्ती परीक्षा हो, या और अन्य जितने भी एग्जाम्स बिहार के होंगे या सेंट्रल गवर्नमेंट के होंगे, जैसे सीजीएल होता है, सेंट्रल गवर्नमेंट में एग्जाम सीजीएल का होता है, सेंट्रल गवर्नमेंट में सीएचएसएल का एग्जाम होता है, combined higher secondary level exam, और रेलवेज का एग्जाम, जितने भी तरह के एग्जाम होगा, हर एग्जाम के लिए सर सेपरेट तरीके से एक स्कॉलरशिप टेस्ट लेंगे, जिसमें टोटल थर्टी या ट्वेंटी फाइव बच्चों का सिलेक्शन करेंगे सर। टॉप ट्वेंटी फाइव या टॉप थर्टी इस तरह से जो सेलेक्ट होंगे उनको रहना, खाना, पूरी गाइडलाइन, होमवर्क देना, टाइम से पढ़ाना, होमवर्क सुनना, एक एक चीज़ का केयर करते हुए पच्चीस तीस बच्चों को रखा जाएगा अपने पास। जो बच्चे उसमें पढ़ेंगे सर के अकॉर्डिंग, निश्चित रूप से उनका सिलेक्शन होगा। और तीस में उन्हीं बच्चों का स्वागत होगा जो अपने मोबाइल को, इंस्टाग्राम, फेसबुक, इनको इन, इनसे मोह माया छोड़कर जुड़ेंगे, है ना।
छोड़ देंगे, मोबाइल सीज हो जाएगा उनका।
अपने चहेता, अपने चहेती सबको छोड़ के जुड़ेंगे तभी सर के पास स्थान है। वो चहेता चहेती वाला बात ना चलेगा गुरु, आपको एकदम सब कुछ दुनिया से विरक्त होकर आना है अगर एक बार में सिलेक्शन लेना है तो। तो सर अपने मार्गदर्शन में फ्री ऑफ कॉस्ट जो जो स्कॉलरशिप परीक्षा पास करेगा उसको फ्री में खाना, रहना, पूरा गाइडलाइन सब फ्री मिलेगा। तो उसका सर अनाउंस करेंगे यूट्यूब में भी आकर के कब वो टेस्ट होगा। हर परीक्षा के लिए अलग अलग सर करेंगे। अभी तत्काल टीआरई के लिए शिक्षक भर्ती जो टीआरई फोर होगा, टीआरई थ्री के लिए तो हम लोग लाइव सेशन कर ही रहे हैं, लेकिन टीआरई फोर के लिए सर अभी शुरू कर रहे हैं स्कॉलरशिप प्रोग्राम, जिसमें टॉप थर्टी बच्चों का सिलेक्शन होगा। उसमें गर्ल्स बॉयज का रेशियो देख लिया जाएगा कि अगर गर्ल्स भी गर्ल्स का पॉसिबल होगा तो देख लिया जाएगा।
हाँ।
जो तैयार होगी लड़कियां पढ़ने के लिए तो उनके लिए भी पूरा सेपरेट और अच्छा व्यवस्था गर्ल्स हॉस्टल टाइप का, उसमें सारा मतलब जो भी सुरक्षा हो सकता है, क्योंकि हमारे यहाँ जेंडर गैप एक बहुत बड़ी समस्या है सर।
सुरक्षा का।
एक सौ से ऊपर हमारा रैंक रहता है जेंडर गैप में, तो ये अभी हम लोग भेदभाव नहीं करेंगे कि लड़के ही रहेंगे, लड़कियों के लिए सेप-, सेपरेट हॉस्टल की व्यवस्था, सब कुछ सेपरेट व्यवस्था रहेगा।
हम्म। लड़कियों के लिए से, से, हाँ सेपरेट व्यवस्था रहेगी।
उसके लिए आपका हॉस्टल का वार्डन भी अलग रहेंगे, लड़की महिला ही होंगे, मतलब पूरी ऐसा नहीं कि मतलब भेदभाव करके लड़का ही हॉस्टल में रहेगा, ऐसी बात नहीं है।
हाँ।
तो एक बेहतर तरीके से सब कुछ शुरू किया जा रहा है। आप इस चैनल से जल्दी से जुड़ जाइए ताकि जो भी परीक्षा होगी आपके, आपका नहीं होगा, आपके संबंधियों का होगा, जिसका भी होगा उसको बता सके कि आप यहाँ से जुड़िए। तो एक बहुत अच्छे मुहूर्त में अच्छा प्रयास सर के द्वारा किया जा रहा है और आशा करता हूँ कि आप लोग इससे जुड़ेंगे और मेहनत करके सफलता प्राप्त करके सर का नाम भी और जो भी है अपने देश का नाम, राज्य का नाम, माता पिता का नाम रोशन करेंगे। तो माता सरस्वती के आशीर्वाद से सब शुरू हो रहा है और सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट है ना। तो इसलिए आप इससे जल्दी से जुड़िए। कैसे तैयारी करें, टी आर ई थ्री की तैयारी अब बाईस दिनों में क्या किया जाए। मैं समझता हूं कि एन सी ई आर टी किताब लेकर बैठेंगे आप तो बीस दिनों में वो पढ़ नहीं पाएंगे। अगर गलती से पढ़ भी गए तो एक बार ज़्यादा नहीं पढ़ पाएंगे। एन सी ई आर टी एक बार पढ़ने का मतलब है कि आपको कुछ समझ में नहीं आएगा, क्योंकि एन सी ई आर टी एक तो पतली किताब होती है, बड़े बड़े कॉन्सेप्ट को मात्र एक पन्ना में लिख देता है। तो आपको जैसे भूगोल की बात करता हूँ सर, तो भूगोल में ओशियन करंट सविंदर से लिखे हैं बाईस पेज में और एन सी ई आर टी दो पेज में, तो भाई कैसे लिख दिया, कौन सा विद्वता है गुरु।
हम्म। दो पेज में।
तो इसलिए एन सी ई आर टी पढ़ के आपको जलधारा समझ में बिल्कुल नहीं आएगा। लेकिन एन सी ई आर टी एक ऐसी किताब है जिसको आप कम से कम पाँच बार नहीं पढ़ेंगे सेम एन सी ई आर टी को, तब तक एन सी ई आर टी कोई फायदा नहीं है। तो जिनका तेईस दिन का समय बचा है सर, वो केवल एम सी क्यू लगाएं डेली, कम से कम जी एस का। यहाँ पर जो लाइव सेशन चलेगा वो चलेगा, लेकिन अपने घर पे भी कम से कम दो सौ से ढाई सौ जी एस का एम सी क्यू आप रोज़ लगाएं। प्रीवियस पेपर मिल जाए तो अति उत्तम। तो ढाई सौ एम सी क्यू रोज़ लगाएं। जिस ढाई सौ एम सी क्यू को लगाएंगे आप, उसको आप कम से कम दिन भर में कोशिश कीजिए कि तीन बार चार बार रिवाइज भी कर लें सेम एम सी क्यू को। डेली एक घंटा करंट अफेयर पर समय दीजिए। करंट अफेयर पिछले चार महीनों का पूछेगा, चार से पाँच महीने, यानी नवंबर से लेके फरवरी लास्ट तक का करंट अफेयर आप तैयार कर लीजिए, तो करंट में आपका कोई दिक्कत नहीं होगा। तो एक घंटे सवा घंटे करंट पर रोज़ दीजिए। गणित के दस सवाल आता है चालीस नंबर में, तो गणित के जो दस सवाल है उसके लिए दस मैथ का प्रैक्टिस डेली आप करिए, आधे घंटे में आपका हो जाएगा। इसके अलावा हिंदी और अंग्रेजी क्वालिफाइंग पिछली बार अठासी नंबर बानवे नंबर ऐसे लोगों के आ रहे थे और नौ नंबर नहीं आ पाया। तीस में से नौ क्वालिफाइंग मार्क्स था, बानवे मार्क्स था एक सौ बीस में से, और हिंदी में फेल थे।
नहीं आता है। हाँ। फेल थे। क्वालिफाइंग पेपर में होता
तो, तो, तो आयोग की बड़प्पन है अतुल प्रसाद सर का कि उन्होंने कह दिया कि टफ क्वेश्चन पूछा गया था, इसलिए हम लोगों ने निर्णय लिया कि क्वालिफाइंग हटा देते।
हटा दिया।
पर हर बार ये वाला चीज़ नहीं होगा। हमारे यहाँ कहावत हर बार की घी खिचड़ी, घी खिचड़ी हर बार का होने वाला नहीं गुरु। गुरु इस बार हिंदी में पास करना पड़ेगा। तो एक घंटा आप प्लीज़ इसको भी इग्नोर मत कीजिएगा, एक सवा घंटा आप समय हिंदी अंग्रेजी क्वालिफाइंग पर भी दीजिएगा, बस इतना ही करिए। और अगर कोई टॉपिक पढ़ने का मन भी है तो एमसीक्यू आप जब लगाएंगे ना तो आपको पता चल जाएगा कौन सा सेक्शन आपका कमज़ोर है, सिर्फ वही टॉपिक जाके हम किताब से पढ़ेंगे। जैसे मान लीजिए हिस्ट्री का आप एमसीक्यू लगा रहे थे तो हिस्ट्री में आपको ऐसा लगा बनाने के बाद कई सारा सेट कि हमारा 1857 का जो रिवोल्ट है उससे क्वेश्चन गलती हो जा रहा है, आप बार बार देख रहे हैं उससे क्वेश्चन गलती हो रहा है या हमें सब याद नहीं रह रहा है, तो सिर्फ लूसेंट में या कोई भी किताब में जाकर उसी चैप्टर को पढ़िए जो आपसे नहीं हो रहा है। कांग्रेस का सारे सवाल आप कर ले रहे हैं तो कांग्रेस दोबारा क्यों पढ़ेंगे? आप मान लीजिए कि गवर्नर जनरल के सारे सवाल आपके बन जाते हैं तो क्यों पढ़ेंगे गवर्नर जनरल दोबारा? गांधी जी का आंदोलन सब हो जाता था, नहीं पढ़ेंगे हम। क्रांतिकारी आंदोलन नहीं हो पाता, एग्जाम्पल ले रहा हूँ, मान लीजिए आपसे क्रांतिकारी आंदोलन नहीं हो पाता, उससे क्वेश्चन गलती हो जाता है, तो खाली क्रांतिकारी आंदोलन पढ़ेंगे जाके हम उसमें बुक में। ज्योग्राफी में मान लीजिए कि हमारा हमेशा ब्रह्मांड से क्वेश्चन गलती हो जाता है, यूनिवर्स से, तो यूनिवर्स जाके हम पढ़ेंगे अपना गाइड में। तो जो अच्छे चैप्टर नोट कीजिएगा, एमसीक्यू जब लगाइएगा ना तो चैप्टर नोट करते जाइए कि आज जो मैंने एमसीक्यू लगाया इसमें ये वाला चैप्टर हमको इस विषय में दिक्कत किया है, और उसी विषय को उसी चैप्टर उस विषय में पूरा नहीं, उस विषय को उस चैप्टर को खाली पढ़ना है, इससे टाइम भी बचेगा और क्वालिफाई भी कर जाएंगे। और जनरलाइज क्वेश्चन पढ़िएगा, एडवांस क्वेश्चन पढ़ने की कोशिश मत कीजिएगा। टी आर ई वन में ऐसा हुआ था कि टफ क्वेश्चन आ गया था, लेकिन टी आर ई टू में चूँकि बहुत कम समय था, जहाँ तहाँ से क्वेश्चन लेकर उन्होंने सेट कर दिया था, लेकिन अब टी आर ई टू में जो देखे आप एकदम जनरल क्वेश्चन आया, हमने कर हम सर अपना अपना जो लाइव ले रहे थे ना, तो हम हमने नहीं छोड़ा जनरल क्वेश्चन लेना। सब कहता भी था सर ऐसा क्वेश्चन आएगा, देखे कितना टफ पूछ लिया। हमने जनरल क्वेश्चन ला, लाया और सारे में सब सीधे लड़ा क्वेश्चन, और जो लोग टफ लाए थे सारे चैनल वाले उनका नहीं लड़ा सर, ये मैं कैमरे के सामने बोल रहा हूँ सर। तो आप generalise question, previous year question को एकदम हमेशा कंट्रोल में रखिए, कमांड में रखिए, आपका हो जाएगा। बिहार स्पेशल पर फोकस मत कीजिएगा, क्योंकि टी आर ई में बिहार स्पेशल क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं, कम क्वेश्चन, एक आध दो क्वेश्चन आएगा तो एक दो क्वेश्चन के लिए पूरी ग्रंथ पढ़ लीजिएगा, इसका कोई फायदा नहीं है। तो भाई आपके लिए मेरा शुभकामना है। मुझे अब नौकरी हो गई है तो भाई हम समय उतना तो नहीं दे पाएंगे, लेकिन जब भी मिलेगा समय हम सर के साथ जुड़े रहेंगे, हमारा मार्गदर्शन सर के साथ लगा रहेगा। बस आप इनके छत्र छाया में अगर पढ़ लिए, सही से फॉलो कर लिए जो सर बताते हैं, तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो गुरु सेशन को लाइक कर देना, लाइक तुम लोग नहीं करते हो, लाइक कर देना और शेयर जितना भी हो सके, जिस कोचिंग में पढ़ते हैं आप सभी कोचिंग का ग्रुप होगा, सारे ग्रुप में शेयर कर दीजिए, Telegram पे शेयर कर दीजिए, व्हाट्सएप पे स्टेटस में लगा लीजिए, ताकि अधिकतम लोगों तक ये बेहतर चीज़ पहुंच पाए। क्योंकि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट जो शुरू करने जा रहे हैं सर, ये बिहार के जैसे धरती पर हमारे यहाँ लोअर मिडिल क्लास के लोग ज़्यादा हैं जो अपने बच्चे को पटना भी नहीं भेज पाते, इसके कारण से उनको फीस रहने का खर्च नहीं हो पाता। तो ऐसे बच्चों के लिए अगर वो रियल में टैलेंटेड हैं तो टॉप थर्टी में आकर वो फ्री में उसका काम कर सकते हैं। तो भाई फिर से एक बार ढेर सारी शुभकामनाएं, माँ सरस्वती की कृपा आप पर बनी रहे। बसंत पंचमी के दिन लाइव कर दीजिएगा सर पूजा को, और सभी लोग इस पूजा का लाभ उठाएंगे। तो बस अब बस माँ सरस्वती से बस यही कहता हूँ कि भाई सभी बच्चों को अगर कोई गलती अपराध हुआ है तो क्षमा करें और उनको खूब ताकत दे कि वो पढ़ाई करें। होगी जय। राम की शक्ति पूजा की एक लाइन है हिंदी साहित्य में, कविता है राम की शक्ति पूजा।
निराला की। सर वो कविता नहीं है सर, एक तरह से जीवन गाथा और जीवन में मोटिवेट करने का है वो। तो एक लाइन है अंतिम में, होगी जय होगी जय है पुरुषोत्तम नवीन, कह महाशक्ति राम के बदन में हो गई लीन। पहले शक्ति थी रावण के पक्ष में, लेकिन जब राम तपस्या के कठोर, जैसे आप मेहनत कठोर करिएगा तो शक्ति आपके पक्ष में आ जाएगी। तो शक्ति श्योर आपके पक्ष में आती है और तो श्योर आपको आशीर्वाद मिलेगा माँ सरस्वती का और आपको सभी का सिलेक्शन होगा। और हम चाहते हैं कि जिस स्कूल में हम जाएँ, हमारा वहाँ पर दस में से आठ बच्चा हमारा आगे पैर छुए कि हम आपसे पढ़े थे सर, आज मैं शिक्षक बन गया हूँ। और जिस स्कूल में आप शिक्षक बनिए, लास्ट मैसेज दे देता हूँ, शिक्षक आप तैयारी इसलिए मत कीजिएगा आपको एक नौकरी लग जाएगा, इसलिए मत तैयारी कीजिए, आप तैयारी इसलिए करिए जिस दिन शिक्षक बन गए अपने स्कूल को राज्य में प्रथम, अपने स्कूल को देश में प्रथम, यहाँ से पटना से लोयोला और सेंट जेवियर से लोग अपना नाम बच्चे को कटवा करके आपके स्कूल में एडमिशन के लिए लाइन लगा दे, ऐसा इनोवेटिव आइडिया लाइएगा। रात दिन मेहनत अपने स्कूल के लिए करिएगा, राष्ट्र में प्रथम विद्यालय को कर देना है। कहीं भी जाके आदमी कुछ भी कर सकता है, ये जरूरी नहीं कि आईएएस ऑफिसर बन के ही नाम कमाया जा सकता है। आप एक टीचर बन के भी पूरे ऑल इंडिया लेवल पे आप अपने स्कूल का नाम प्रथम करवा के अपने नाम को टॉप लेवल पे ले जा सकते हैं। कुछ नहीं है, बस अंदर से जुनून और जज्बा रखिए और खूब मेहनत करिए, इसलिए कि हमें जिस स्कूल में मिलेगा उसको उधार कर देना है। तो अच्छे से पढ़िए, हमारी शुभकामना आपके साथ है और चौदह तारीख से सर के चैनल पर लगातार जुड़े रहिएगा आप। धन्यवाद।
सर से रिक्वेस्ट करते हैं कि सर भी कुछ मार्गदर्शन दें बच्चों को।
चलिए सर के चैनल के लिए अब हम लोग बहुत अच्छा एक तैयार करेंगे, एक टीम बन रही है सर के निर्देशन में। तो देखिए इतिहास, हर कोई इतिहास पढ़ता है, लेकिन हम लोग कहीं कहीं कॉन्सेप्ट गलत कर जाते हैं। जैसे अभी कुछ दिन पहले हम लाइव ले रहे थे, मैक्सिमम लोगों का मेडाइवल में गलत होते जाता है, ठीक है, क्योंकि हम लोग उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं। तो अभी जितना भी एमसीक्यू आएगा, जो उसके डिस्कशंस हम लोग बताएंगे, आप एक कॉपी पेन लेके जरूर बैठिएगा कि उसको लिखते जाना है। वन लाइनर आपका तैयार हो गया, क्वेश्चन तो हो ही गया, इसके साथ आपके वन लाइनर तैयार हो जाएंगे और इतिहास से कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। हम मेरा एक ही मूल मंत्र होता है, स्टडी स्टडी एंड स्टडी। जितना ज़्यादा स्टडी कीजिएगा सफलता आपको मिलेगी। और हम लोग उम्मीद करते हैं कि सरस्वती पूजा से हम लोग शुरू कर रहे हैं, तो माता सरस्वती हम सब पे अपनी कृपा बनाए रखें। और हम लोग उम्मीद करते हैं कि जो मार्च में हो रहा है, इतनी जल्दी जो एग्जाम्स हो रहे हैं, तो सभी को सफलता मिले, क्योंकि बहुत सारे पोस्ट आ रहे हैं, लगभग सत्तर अस्सी हज़ार आ रहे हैं। अगर ये जैसे बाढ़ है, अगर बाढ़ में आप नहीं बाहर निकल पाएँ तो फिर बाहर निकलने की संभावना कम हो जाती है। तो इसीलिए उम्मीद करते हैं कि चलिए आप लोग हम लोग के साथ रहिएगा। जो लोग भी देख रहे हैं हमारे चैनल से आप जुड़ जाइए और जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप अपने स्टेटस पे डालिए, अपने ग्रुप्स में इसको शेयर कीजिए ताकि लोग इससे जुड़े। बहुत सारे मटेरियल्स इसमें आपको मिलते रहेंगे। चलिए इसी के साथ हमारी शुभकामनाएं हैं आपको कि आप हम लोग के साथ जुड़िए और सफलता प्राप्त कीजिए।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। और सभी ने सुना कि क्या करना है आखिरी 25 दिन में, और जो बड़ी अनाउंसमेंट रजनीश सर ने बताया वो सही में होने वाली है। एक तो 14 तारीख से free of cost T R E three के लिए क्लासेस चलेंगी, उससे जुड़ जाएंगे आप तो ही आप समझिए आपका 80-90% तैयारी आपकी पूर्ण हो जाएगी। और उसके बाद एक स्कॉलरशिप प्रोग्राम स्टार्ट कर रहे हैं, उसमें जो भी बच्चे टॉप करेंगे, 25 से 30 बच्चों का हमारा टारगेट है, उनको फ्री ऑफ कॉस्ट रहना पढ़ना, उनका मोबाइल सीज करके 24 घंटे का टाइम टेबल हम लोग बना के देंगे, उसी हिसाब से जीना है। और कोशिश है कि 100% सिलेक्शन होगा। चलिए तो फिर मिलते हैं वीडियो में, अगले वीडियो में। नमस्कार।